Hello everyone, welcome again to Ramanujan school of studies. अभी हम इस सीरीज में CLASS 10TH की ट्रिग्नोमेट्रिक कर रहे हैं। प्रीवियस दो लेक्चर में हम लोगों ने basic definition of trigonometric ratio देखा था और हमने देखा था स्पेसिफिक एंगल क्या है। मतलब अगर हम प्रीवियस क्लास के स्लाइड को देखें तो ये हमारा स्लाइड है जिसमें हमने देखा था कि हर एंगल का, जैसे sine zero, sine thirty degree, sine forty five degree, sine sixty degree और साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू क्या होता है और कैसे निकलता है। तो ये हमने दे-, देखा था, साइन, साइन के लिए देखा था, कॉस के ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के लिए देखा था, टेन के लिए देखा था, कॉट के लिए देखा था, कॉसेक के लिए और सेक के लिए देखा था। तो ये सब हम लोगों ने देख लिया था। आशा करता हूँ कि आप लोग जो है इन वैल्यूज़ को याद कर लिए होंगे, क्योंकि जब तक ये याद नहीं होगा तब तक हम आगे वाले लेक्चर को ठीक से कर नहीं पाएंगे। तो आप एक बार इसे फिर रिकैप कर लीजिए इस सारे वैल्यूज़ को। और आज का जो क्लास है हमारा वो है Question on specific angles. तो आज हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो कि स्पेसिफिक एंगल पे बेस्ड होगा, ठीक है। ये लेक्चर दिवाकर भट्ट के द्वारा लिए, लिया जा रहा है। तो चलिए अपना फर्स्ट स्लाइड में चलते हैं। पहला स्लाइड है हमारा, यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चंस आपके पास गिवन है, ठीक है। पहले ये क्वेश्चन मैं दे दिया हूँ फर्स्ट स्लाइड में कि आप यहाँ पे होल्ड करके एक बार सारे क्वेश्चन को क्वेश्चन करने की कोशिश कीजिए। अगर नहीं होता है तो फिर ये क्वेश्चन जो है आपको लेक्चर में इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। चलिए, तो ये आपका फर्स्ट स्लाइड हो गया जिसमें डिफरेंट क्वेश्चन है, आप देख लीजिए इसे। तो पहला क्वेश्चन है इस स्लाइड का कि evaluate sine sixty degree into cos six thirty degree plus sine thirty degree into cos sixty degree. So अगर आप इसे देखें, पहला सवाल यही है, तो हमें साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू फाइंड आउट करना है। Okay, sine sixty degree into cos thirty degree plus sine thirty degree into cos sixty degree. So हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे प्रीवियस टेबल को देखेंगे और वहां पे देखेंगे साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू क्या है। सो आप देखेंगे कि साइन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है root three by two. So we can write here root three by two, this is the value of sine sixty degree into cos thirty degree की वैल्यू होती है root three by two. So again we have write here root three by two plus sine thirty degree. Sine thirty degree का वैल्यू कितना होता है one by two into cos sixty degree, इसका वैल्यू क्या होता है वन बाई टू। इसलिए मैंने प्रीवियस क्लास में कहा था कि आपको डिफरेंट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का स्पेसिफिक एंगल याद होना चाहिए जिससे कि हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। अब देखिए root three into root three, so root three square कर सकते हैं, divide by two square, okay, plus ये वन इंटू वन वन हो जाएगा और ये हमारा टू स्क्वायर हो जाएगा। नाउ सी है रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा तीन बटा ये क्या हो जाएगा दो का स्क्वायर चार प्लस वन बटा चार। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, चार और चार का एलसीएम क्या होगा चार। जब डिनोमिनेटर वाले चार को इसके चार से डिवाइड करेंगे, थ्री बाई फोर के चार से डिवाइड करेंगे तो कोसेंट आएगा वन, जो कोसेंट आएगा उसको उसके रिस्पेक्टिव न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करेंगे। So we have three multiply by one plus one multiply by How much? 1. So this is equal to 3 plus 1 divide by 4. So अब हम इसे ऐड करेंगे तो हमारा 4 is divide by 4 आ जाएगा और ये कट के 1 हो जाएगा, right. This is 1. So sine 60 degree into cos 30 degree plus sine 30 degree into cos 60 degree का वैल्यू क्या आ जाएगा, 1। तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो आप यहाँ पे देखिए कि जितने भी, अ, स्पेसिफिक एंगल है, जैसे हमने यहाँ पे यूज किया कि साइन 60 डिग्री की वैल्यू थी तो साइन 60 डिग्री का हमने value root three divide by two डाला, कॉस 30 डिग्री की value root three by two डाला। तो इस तरह से ये टेबल याद होना चाहिए, राइट। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है evaluate cos 45 degree divide by sec 30 degree plus cosec 30 degree. Now see here, cos 45 degree का वैल्यू कितना होता है, 1 ओवर रूट टू। अब हमें क्या निकालना है, sec 30 degree. अब देखिए cos 30 degree, अगर हम अगर वैल्यू याद नहीं है तो हमें cos 30 degree की वैल्यू याद है। So this is equal to root three by two cos 30 degree. तो cos का रेसिप्रोकल क्या होता है, sec। सो sec 30 degree की वैल्यू हो जाएगी, यहाँ पे हम लोग इस तरह से कर सकते हैं two by root three. So this is two by root three plus cosec 30 degree. अब देखिए साइन 30 डिग्री की वैल्यू कितनी थी, one by two. So sine 30 degree का वैल्यू 1 डिवाइड बाई 2 होता है। तो कॉसेक 30 डिग्री क्या क्या होगा, इसका reciprocal. So we can write here cosec 30 degree, so this is equal to 2 divide by 1। So यहाँ पे हमें 2 डालना होगा, सो this is the 2। अब यहाँ पे देखिए कि ये सब वैल्यू अब अगर टेबल से याद होगा तो आप तुरंत क्वेश्चन को कर सकते हैं। So we have 1 over root two divide by, ये हमारा एलसीएम कितना जाएगा, root three. So this is 2, root three को रूट थ्री से डिवाइड करेंगे, इस वाले रूट थ्री को इस वाले रूट थ्री से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट 1 आएगा, जो क्वोशेंट आएगा उसको उसके न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देंगे, plus root three divide by one that is root three. Quotient क्या होगा सेकंड के लिए, root three multiply by two, so two root three. अब इसको हमें सॉल्व करना है। So 1 over root three divide by this is two plus two root three divide by root three. This is two plus two, यहाँ पे इन टू है root three, and this is one by root two, यहाँ पे रूट टू है। सो अब इसको हम लोग लिख सकते हैं 1 over root two multiply by root three. जब डिवाइड करेंगे तो ये वाला चीज उलट जाता है, आपको पता है। So two into one plus root three. So the value is root three divide by two root two into one plus root three. तो ये हमारा वैल्यू हो गया इस क्वेश्चन का, मतलब ये हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा evaluate two tan thirty degree divide by one plus tan square thirty degree. Now we have two into tan thirty degree का मान कितना होता है one over root three divide by one plus tan thirty degree का मान वन ओवर रूट थ्री का स्क्वायर। अब इसी को ही सॉल्व करना है, so this is two over root three divide by one plus one over root three का स्क्वायर क्या हो जाएगा three. So we have two over root three divide by three. अगर एलसीएम कितना हो जाएगा हमारा थ्री, सो थ्री को वन से डिवाइड करेंगे तो थ्री आएगा क्वोशेंट, तो वन मल्टीप्लाई बाय क्वोशेंट से मल्टीप्लाई करेंगे, भिन्न का जोड़ यहाँ पे कर रहे हैं, so three divide by three again quotient one, so one से वन को मल्टीप्लाई करेंगे, so this is two over root three divide by three plus one that is four over three. अब इसको हम क्या करेंगे, पलट देंगे, root three multiply by three over four, so दो एकन दो, दो दूना चार, ये कैंसिल हो जाएगा। अब थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, root three multiply by root three. इसको इसलिए एस इसलिए लिखा क्योंकि नीचे डिनोमिनेटर में रूट थ्री है, एक रूट थ्री से एक रूट थ्री कट जाएगा, सो इसको हम काट देते हैं। So the value is root three divide by two, so two tan thirty degree divide by one plus tan square thirty degree is root three by two. बहुत ईजी है और सिर्फ टेबल को यूज करके हम इस सारे क्वेश्चन को कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है again evaluate one minus tan square forty five degree divide by one plus tan square forty five degree. So one minus tan forty five degree is how much? Tan forty five degree is one, so one minus one का स्क्वायर डिवाइड बाय वन प्लस वन का square. So this is one minus one का square one divide by one plus one का square one. So this is one minus one, this is zero divide by one plus two. Now zero is divided by two, so the value of the given expression this is equal to zero. So one minus tan square forty-five degree divided by one plus tan square forty-five degree, this is equal to zero. बहुत इजी था, आप इसे कर भी सकते थे। अगर आप देखिए यहाँ तक, अगर आप फर्स्ट स्लाइड में ही ले लें और सारा वैल्यू अगर याद कर लें, फर्स्ट स्लाइड को क्वेश्चन को एक बार कॉपी पे ले लें और वहीं पे सॉल्व करें तो आपको वहीं पे सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम होता है कहीं पे भी तो आप फर्दर इस वीडियो को अच्छे से एक या दो बार देख लीजिए, आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। अगेन यहाँ पे आपको टेन थर्टी डिग्री का मान देना है और इसको सॉल्व करना। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ देता हूँ कि टेन थर्टी डिग्री का मान आप यहाँ पे पुट करें और इसे सॉल्व करें, आप इसे निकाल सकते हैं। अगर नहीं दिक्कत होता है निकालने में तो मैं नेक्स्ट क्लास में इसे कर दूंगा। चलिए आगे चलते हैं। आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं कि हो गया या नहीं हुआ। नाउ अब यहाँ पे बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये देखिए sine A minus B is equal to one by two और cos A plus B is equal to one by two, ये दो दिया हुआ है। और यहाँ पे कह रहा है कि ए प्लस बी जो दोनों का जोड़ जो है नाइन्टी डी जीरो और नाइन्टी डिग्री के बीच में है। सो आप यहाँ पे देखिए ए प्लस बी इस दोनों एंगल का जोड़ जीरो से बड़ा है और 90 डिग्री से बराबर या छोटा होगा। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि ए और बी का वैल्यू का सम जो है किसमें है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। ओके, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारा एंगल क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो इस चीज को हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें आ, यहाँ पे एक चीज और गिवन है कि A is greater than B और हमें ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि एंगल ए कितना होगा और एंगल बी कितना होगा। चलिए सॉल्व करते हैं। तो साइन ए माइनस बी ये गिवन है वन बाई टू, और हम लोग जानते हैं कि वन बाई टू किस एंगल के, साइन के किस एंगल के बराबर होता है। So we can write here sine A minus B this is equal to sine thirty degree, चूंकि साइन थर्टी डिग्री वन बाई two के बराबर होता है, चूंकि साइन का फंक्शन है ये और दो एंगल फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो यहां से हम लोग लिख सकते हैं कि A minus B this is equal to thirty degree. तो ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट होगा। अब सेकंड क्वेश्चन, सेकंड इंफॉर्मेशन है हमारे पास, cos A plus B this is equal to one by two. So यहां से हम cos A plus B ये हम लिख सकते हैं, cos वन बाई टू क्या होता है, cos sixty degree. So we can write cos sixty degree, चूंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है एंगल ए और बी दोनों का sum, so A plus B is equal to sixty degree. अब देखिए यहाँ पे हमारे पास दो वैल्यू फाइंड करने हैं, ए और बी, और हमारे पास दो इक्वेशंस भी हैं। सो इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन टू को अगर हम सॉल्व करें, और सॉल्व करने के लिए क्या करना होगा, हमें जोड़ना होगा पहले। अगर दोनों को जोड़ेंगे तो बी और बी कैंसिल हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। So two A this is equal to sixty degree plus thirty degree ninety degree. So यहां से ए का वैल्यू जो आ गया हमारे पास 45 डिग्री, ए का मान 45 डिग्री आ गया। अब ए का मान 45 डिग्री डालेंगे यहाँ पे, तो ए इज 45 डिग्री अगर डालते हैं तो बी कितना हो जाएगा, 60 minus forty five degree. So B is equal to how much, B is equal to 15 degree. So यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में है कि A is greater than B, तो बात सही है, ए जो वैल्यू आया है वो 45 डिग्री है और बी 15 डिग्री है, तो A is greater than B. तो हमारा जो वैल्यू हो गया A is equal to 45 degree और B is equal to 15 degree. इस तरह का क्वेश्चन और भी आपको सीबीएसई के बुक में मिलेगा, एनसीईआरटी के बुक में मिलेगा, तो आप एनसीईआरटी के EXAMPLER में मिलेगा, तो आप वहां पे जाके इस तरह के क्वेश्चन को कर सकते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन का हमारा आंसर हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन में है in a triangle P Q R right angle at T. कुछ क्वेश्चंस आपके पास ऐसे आएंगे जो वर्ड्स में होंगे, जो कंस्ट्रक्शन बेस्ड होंगे, या फिर आपको वहां पे त्रिभुज को बनाना होगा। तो आप क्वेश्चन को ढंग से पढ़ें, सही से पढ़ें और उसके बाद फिगर को ड्रॉ करें। जैसे ही आप फिगर को ड्रॉ करेंगे, जो भी, अ, स्पेसिफिकेशन गिवन होगा, जो भी इंफॉर्मेशन गिवन होगा, अगर आप उसे ड्रॉ करेंगे तो आपको पूरा का पूरा सब कुछ क्लियर होगा। जैसे एक क्वेश्चन देखिए, in a triangle P Q R right angle at Q. इसका मतलब क्या है, एक ट्रायंगल है पी क्यू आर जो कि राइट एंगल है, समकोण त्रिभुज है, और राइट एंगल किस पे, क्यू पे है। तो ये हम एक राइट एंगल बना लेते हैं, ये हमारा क्यू है, यहाँ पे राइट एंगल है और पी का, अ, कौन सा वर्टेक्स है, पी और क्यू, ये गिवन नहीं, तो हम लोग क्या करेंगे, मान लेते हैं ये पी है और ये, अ, P Q and this is R, ये हमारा आर हो गया, क्यू पे 90 डिग्री है। अब कह रहा है कि P Q is 3 centimetre, so ये हमारा 3 सेंटीमीटर पी क्यू है और P R is 6 centimetre, P R is 6 centimetre, ये 6 सेंटीमीटर गिवन है। तो हमें फाइंड करना है angle Q P R, that is angle Q P R, हमें ये वाला एंगल फाइंड करना है, एंगल क्यू पी आर, और हमें क्या फाइंड करना है, एंगल पी आर क्यू, और हमें एंगल ये वाला फाइंड करना है P R Q, angle P R Q. अब देखिए बहुत इजी है इस क्वेश्चन को फाइंड आउट करना। अगर हम राइट एंगल ट्रायंगल में देखें तो पी आर हमारा क्या हो गया, हाइपोटेन्यूज हो गया, so P R is H हम लिख सकते हैं, इसकी वैल्यू 6 सेंटीमीटर है, ओके। और P Q, P Q this is equal to, this is the perpendicular, okay, this is the base. अगर हम इस एंगल की बात करें, एंगल पी की बात करें, तो पी एंगल के कारण ये हमारा बेस हो जाएगा, ठीक है। So P Q is base and this is equal to how much, this is equal to 3 centimetre. देखिए हम इस एंगल को निकालना चाह रहे हैं, ना कि पी आर को। पी आर को निकालेंगे बाद में, पहले हम पी, पी को निकालना चाहिए। तो पी के सामने वाला जो साइड होगा वो परपेंडिकुलर होगा, that is P R is perpendicular and P Q is base. Now हमारे पास क्या है, बेस है और हाइपोटेन्यूज है। अब आप याद कीजिए बेस और हाइपोटेन्यूज किसके रिलेशन में आता है। So cos theta this is equal to base over hypotenuse. ये चीज आपको ध्यान में रखना है कि जब भी हम रिलेशन फाइंड आउट करेंगे, क्या फाइंड आउट करना है, वो जो फाइंड आउट करना है वो किस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के रिलेशन में आता है, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारा का सारा खेल हम फिर हाइट एंड डिस्टेंस में भी करेंगे, इसी चीज को यूज करेंगे। So base is here 3 centimetre And hypotenuse is six centimetre, centimetre से सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा और तीन से छह कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा वन बाई टू। चूंकि ये एक्यूट एंगल ट्रायंगल है, so cos theta this is equal to one by two, so this is cos thirty degree. So theta जो एंगल आएगा, अगर ये हम मान लेते हैं theta, so this is equal to thirty degree, तो ये थर्टी डिग्री हो गया। That is यहाँ पे अगर एंगल कौन सा निकालें हम लोग, angle P R P Q, so angle R P Q this is equal to thirty degree. अब देखिए एंगल सम प्रॉपर्टी से हम एंगल are निकाल सकते हैं, क्यों? क्योंकि sum of angle of a triangle is equal to 180 degree, so we can write here angle P plus angle R plus angle Q, so this is equal to 180 degree. हमारे पास एंगल Q है that is 90 degree, हमने एंगल P निकाल लिया that is 30 degree, सो हम एंगल R निकाल सकते हैं। तो आप यहाँ पे निकाल लीजिए एंगल R, कोई दिक्कत नहीं है, बट चूंकि हम ट्रिग्नोमेट्री कर रहे हैं तो अब यहाँ पे हम एंगल R अगर हमें कहेगा निकालने के लिए, तो अब देखिए एंगल R के लिए हम क्या कर सकते हैं, अगर हम ट्रिग्नोमेट्री यूज करें, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस ले लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा। एंगल R, सो अगर ये एंगल अल्फा मान लेते हैं एंगल R को, so sine alpha this is equal to perpendicular divide by hypotenuse होता है, ठीक है, और परपेंडिकुलर कितना है, थ्री है, डिवाइड बाय सिक्स हो जाएगा। परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा हमारा, this is three divide by six, और ये हो जाएगा one by two. So sine alpha is one by two, so we can write here sine alpha, इसका वैल्यू क्या होगा हमारा, इसका वैल्यू हो जाएगा one by two is thirty degree, so we can write sine thirty degree, so alpha is equal to thirty degree. अच्छा, यहाँ पे एक चीज गलत हो गया, गलत क्या हो गया कि cos theta is equal to one by two है और वन बाई टू किसके बराबर था, कॉस सिक्सटी डिग्री के बराबर, तो यहाँ पे हम सिक्सटी डिग्री करेंगे, यहाँ भी हमारा एंगल सिक्सटी डिग्री हो जाएगा। तो अब आप देखिए कि angle P this is equal to sixty degree आ जाएगा हमारा, एंगल आर हमने निकाला थर्टी डिग्री और angle Q this is ninety degree, ये सब जोड़ होके वन एटी डिग्री हो जाता है। तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर हो गया। ध्यान रखना है जब भी हम यूज करेंगे Trigonometric Ratio का जो स्पेसिफिक एंगल है वो याद होना चाहिए, मैं बार बार कह रहा हूं क्योंकि गलती होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब यहाँ पे दे रखा है कि sine theta minus cos theta is equal to zero, find the value of sine four theta plus cos four theta. अब देखिए sine Four theta plus cos four theta की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो मान लेते हैं इसकी वैल्यू है, मान लेते हैं ये x है। So we can write sine square theta का a this is square plus cos four theta को क्या लिख सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर। अब ये हमारा a square plus b square हो गया। So we can write sine square theta plus cos square theta. देखिए ध्यान से, हमारे पास क्या फॉर्मूला है, a plus b का whole square this is equal to a square plus b square minus plus two a b. So we can derive a square plus b square, this is a plus b का whole square minus two a b. तो यही चीज हमने यहाँ यूज किया, this is a this is b, so a plus b का होल स्क्वायर माइनस यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं two a b, so two into sine square theta into cos square theta. अब यहाँ पे sine square theta plus cos square theta का वैल्यू क्या होता है one, so we can write here this is equal to one minus two into sine square theta into cos square theta. मतलब हमें sine square theta into cos square theta की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। और इन्फॉर्मेशन क्या है, sine theta minus cos theta is equal to zero. So यहाँ पे हम sine theta minus cos theta this is equal to क्या है जीरो। हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। So we have a square that is sine square theta plus b square that is cos square theta minus two sine theta into cos theta this is equal to zero. So sine square theta plus cos square theta this is equal to one. So we can write here sine theta into cos theta this is equal to one over two. अब sine square theta into cos square theta क्या हो जाएगा वन ओवर फोर, क्योंकि sine theta into cos theta is one by two है, तो हमें क्या चाहिए sine square theta plus cos into cos square theta. So यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं sine square theta into cos square theta this is equal to square कर देंगे तो वन बाई फोर आ गया। अब इसी वैल्यू को यहाँ पे पुट कर देंगे one minus two into sine square theta into cos square theta का मान कितना है वन बाई फोर। सो यहाँ पे पुट कर दिए, so one minus two over four cancel हो जाएगा, ये वन ओवर टू हो जाएगा, one minus one over two is one over two. So the value of sine four theta plus cos four theta this is equal to one over two. तो यहाँ पे हमने एक फॉर्मूला यूज किया sine square theta plus cos square theta is equal to one, इसे हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज कहते हैं और इस चीज को हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे कि ये कैसे आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन मैंने यहाँ पे डाल दिया है। एक क्वेश्चन छोटा सा है, अब देखिए कैसे बन जाएगा ये।
सिर्फ Trigonometric Ratio और स्पेसिफिक एंगल को यूज करके, और जितने भी हाइट एंड डिस्टेंस है उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, फिगर ड्रॉ करना होगा। So if a pole 6 metre high, अगर एक पोल है तो हमने एक पोल लिया जो 6 मीटर हाई है, हाइट है। So this is the ground, यहाँ से 6 मीटर के हाइट का हमने पोल ड्रॉ किया, ये पोल का टिप हो गया और ये हमारा 6 मीटर हो गया। क्या है, cast shadow of two root three metre. अब मान लो यहाँ पे सन है, सन के कारण परछाई बनेगा, छाया बनेगा, तो सन के रे के कारण कास्ट ए शैडो, एक शैडो बना, ठीक है। So this is shadow, so this is मान लेते हैं शीर्ष ए है, ये बी 90 डिग्री पे है और ये सी है, और बी सी का जो लेंथ है टू रूट थ्री बन गया। अब देखिए फाइंड द सन एलिवेशन, कहने का मतलब है कि ये सन का एंगल एलिवेशन कितना है, थीटा निकालना है। अब देखिए राइट एंगल ट्रायंगल में, ट्रायंगल जो राइट एंगल ट्रायंगल है ए बी सी में अगर हम बात करें तो हमारे पास परपेंडिकुलर है, क्योंकि थीटा के सामने परपेंडिकुलर होता है, परपेंडिकुलर कितना है पी इज 6, और हमारे पास बेस है क्या है ये टू रूट थ्री। अब आप रिकॉल कीजिए कौन से Trigonometric Ratio में पी और बी आता है। सो हम लोग जानते हैं कि टेन थीटा में हमारे पास पी ओवर बी आता है, लंब बटा आधार आता है। So we can write here tan theta this is equal to P कितना है 6 डिवाइड बाय टू रूट थ्री। अब दो से कैंसिल करेंगे, दो तिया छः, और तीन को हम लोग लिख सकते हैं root three into root three, दो बार मल्टीप्लाई कर सकते हैं इसको, तो ये तीन बन जाएगा। अब रूट थ्री से रूट थ्री को कैंसिल कर देंगे, so we have tan theta this is equal to root three. तो यहाँ से रूट थ्री टेन थीटा में कब होता है, जब टेन सिक्सटी डिग्री होगा, तो tan sixty degree is equal to root three, तो सन एलिवेशन जो होगा 60 डिग्री का होगा। तो इस तरह का हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन हम बहुत ज्यादा करेंगे, अभी और आगे करेंगे। ये तो थोड़ा सा लुक था कि कैसे हम ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंट, अ, Trigonometric Ratio को यूज करके और स्पेसिफिक एंगल को यूज करके हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे। तो आज हमने किया कि स्पेसिफिक एंगल पे बेस्ड कुछ अच्छे क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखेंगे कि Trigonometric Ratio of complementary angles क्या होता है। पहली बात तो यहाँ पे ये देख लीजिए कॉम्प्लीमेंट्री एंगल क्या होता है। अगर दो एंगल, अगर एक एंगल अल्फा है और एक एंगल बीटा है, अगर इस दोनों को जोड़ेंगे और इसका ना-, सम 90 डिग्री होगा तो ये कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हो जाएगा। That is अगर 30 है तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या हो जाएगा, 60 होगा। तो इस तरह से आप दो चार कॉम्प्लीमेंट्री एंगल को लिख के आएंगे कॉपी पे, ठीक है। तो हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल को देखेंगे और जो भी आज के क्लास का जो भी डाउट होगा उस डाउट को क्लियर करेंगे, राइट। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching. अगर आपको ये चैनल सम-, अ, अगर आपको ये लेक्चर समझ में आया हो और लग रहा हो कि आपको ये फ़ायदा पहुंचाया हुआ होगा, तो आप इस लेक्चर को सब्सक्राइब कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जो लेक्चर है उसको शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और जितना से जितना अधिक हो सके इसे शेयर भी कर सकते हैं। Thank you everyone, have a good day, जय हिंद।